Dosto namskar, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आप सभी का तहे दिल से स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज है सेकेंड जनवरी और फिर से आपको दिल की आंतरिक गहराइयों से नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे NCERT geography class seventh chapter first को, जिसका टॉपिक है पर्यावरण अर्थात इन्वायरमेंट। ये class state PCS, UPSC examination, SSC CGL, RO and ARO, Kendriya Vidyalaya, Navodaya Vidyalaya, CTET, super TET, D triple S B, even ऐसे सारे एग्जामिनेशन के लिए important है जिसमें यह टॉपिक दोस्तों आता है। क्लास स्टार्ट करने से पहले चार लाइनें आप लोगों के लिए, वो भी नए वर्ष के उपलक्ष्य में। तो देखिए दोस्तों क्या है वो चार लाइनें। मिले इतनी खुशियां कि नाच उठो तुम, मिले इतनी खुशियां कि नाच उठो तुम, जीवन में जितने भी हो दुख हो जाएं सभी गुम। उम्मीदों की है छटा फिर छाई, उम्मीदों की है छटा फिर छाई, भेंट करता हूं तुम्हें नौ वर्ष की बधाई। नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी लोगों को दोस्तों। तो आइए दोस्तों अब हम लोग स्टार्ट करेंगे अपने क्लास को और समझने की कोशिश करेंगे कि आज का जो टॉपिक पर्यावरण है उसका संबंध अपने वास्तविक जीवन में किस तरीके से है। तो देखिए दोस्तों, पर्यावरण हम सभी लोग जानते हैं, जो अपने आसपास का वातावरण होता है उसी को हम पर्यावरण कहते हैं। देखिए दोस्तों, लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो गई थी। वहीं एक मैदान उनके खेलने के लिए वहां पर था। लोगों ने बताया कि वहां अनेक फ्लैटों वाली एक बड़ी इमारत बनेगी, अर्थात वहां पर एक बड़ी इमारत बनेगी जहां पर ये बच्चे खेला करते थे। दोस्तों देखिए दोस्तों फिर क्या होता है, फ्लैटें बनेंगी। जब रवि को समझ में आया कि मुलायम घास, गेंदे के फूल एवं तितलियां वाला विशाल मैदान अब हमेशा के लिए नष्ट हो गया है, अब वहां पर क्या हो जाएंगी, बिल्डिंग्स वगैरह बन जाएंगी, तो उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। उसने ये बात अपने सहपाठियों को बताई। सुबह की सभा में प्रधानाचार्य ने बहुत उदासी से कहा कि देखो कैसे हमारा पर्यावरण बदल रहा है। तो पर्यावरण क्या होता है दोस्तों, जहाँ पर पहले हरे पेड़ पौधे हुआ करते थे, लोग आज उनको कटिंग करके वहाँ पर विभिन्न प्रकार की फैक्ट्रियाँ या अन्य इमारतें बनाया करते हैं या अन्य उपयोग के लिए वह स्थल उपयोग करते हैं, अर्थात वहाँ से पेड़ पौधे कट कर रहे हैं। तो आइए क्लास तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, उसके पहले पूरे एक बार चैप्टर को देख लेते हैं क्या-क्या हमें देखना है। देखिए इन बच्चों को आप देख रहे हैं विभिन्न प्रकार विभिन्न प्रकार की वेशभूषा में है। इससे क्लियर होता है कि इन बच्चों का अलग-अलग धर्मों से संबंध है।
ये देखिए दोस्तों, पर्यावरण के घटक दिए गए हैं, किस तरीके से प्राकृतिक घटक होते हैं और कैसे मानव निर्मित घटक होते हैं, इन सब पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। प्राकृतिक पर्यावरण में विभिन्न प्रकार की चीजें हम पढ़ेंगे, जैव मंडल समझेंगे, जल मंडल, स्थल मंडल और वायुमंडल, इन सबको भी समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों। और देखिए यह एक आपको चित्र दिखाई पड़ रहा है, यह भी किसी न किसी जल मंडल है, स्थल मंडल है, वायुमंडल है, सब कुछ इसमें आप देख रहे हैं। ये एक तालाब का परतंत्र आपको देखने को मिल रहा है। मानवीय पर्यावरण को समझेंगे जो मानव द्वारा बनाए जाते हैं, इन सब के बारे में दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे। यह चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देखिए, कक्षा में पहुंचकर रवि ने अपने शिक्षक से पूछा, पर्यावरण क्या है? जो कुछ भी आप अपने आसपास देखते हो, शिक्षक ने बताया। जैसे आप विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे देखते हैं, विभिन्न प्रकार के व्हीकल्स देखते हैं, कुछ प्राकृतिक चीज़ें देखते हैं, कुछ मानव निर्मित चीज़ें देखते हैं। जितनी भी चीज़ें देखते हैं वह सारी की सारी पर्यावरण के अंतर्गत ही चीज़ें आती हैं। इस बात को आप लोग समझ पा रहे होंगे। देखिए, रवि कहने लगा, इसका अर्थ है कि स्कूल भवन, मेज, कक्षा में रखी कुर्सियां, यहाँ तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी हमारे पर्यावरण के अंग होते हैं। हाँ, शिक्षक ने क्या कहा? हाँ, लेकिन जरा रुको, कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है, नेचर ने किया है, जैसे पर्वत, नदियाँ, पेड़, प्राणी, घास के मैदान, घास, फूल, विभिन्न प्रकार की पत्तियां, जबकि अन्य का निर्माण मानव ने किया, जैसे सड़क, कारें, एरोप्लेन, कपड़े, किताब, खेलने वाले कुछ इंस्ट्रूमेंट, ये सब मानव द्वारा निर्मित कुछ वस्तुएं हैं। अब दो दो छात्र मिलकर कार्य कीजिए, अपने निकट बैठे सहपाठी से, सहपाठी के साथ मिलकर प्रकृति एवं मानव द्वारा निर्मित वस्तुओं की सूची बना सकते हैं। देखिए, प्रकृति की बात करें तो विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे हो सकते हैं, फूल हो सकते हैं, सागर महासागर हो तक-, हो सकते हैं, ये सब प्रकृति की देन है। मानव की बात करें, विभिन्न प्रकार के वाहन हो सकते हैं, कूलर पंखे हो सकते हैं, व्हीकल्स, साइकिल, मोटरसाइकिल, शूज, क्रिकेट के इंस्ट्रूमेंट्स या अनप्लेइंग के इंस्ट्रूमेंट्स, ये सब चीज़ें हो सकती है, या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ये सब किस में आते हैं? मानव द्वारा बनाए जाते हैं। देखिए इसमें देखिए एक हरी सी एक चित्र आपको दिख रहा होगा, ये देखिए हरी पेंटिंग में, इस चित्र में आप विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों को देख पा रहे होंगे। हमारे जीवन का मूल आधार है यह हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए जल और खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है। देखिए पर्यावरण से हमें क्या मिलती है? जब पेड़ पौधे होते हैं तो उनसे हमें वायु भी मिलती है, क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं वह प्रकाश संश्लेषण के दौरान, प्रकाश संश्लेषण को दोस्तों इंग्लिश में फोटोसिंथेसिस कहते हैं। इस प्रोसेस में जो हरे पेड़ पौधे होते हैं वह ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं, उत्पन्न करते हैं, और वातावरण में जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको वह अवशोषित कर लेते हैं। तो इस बात को आप लोग समझ पा रहे होंगे, इस तरीके से पेड़ पौधे इंपॉर्टेंट है।
फिर इन्हीं के कारण वाष्पीकरण की क्रिया होती है, वर्षा होती है और जितनी भी चीज़ें हम लोग खाते हैं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से यह हमें पेड़ पौधों से ही प्राप्त होती हैं। रहने के लिए भूमि वगैरह मिट्टी को भी पेड़ पौधे की जड़ें ही बांध कर रहती हैं, रखती हैं, जिससे मृदा अपरदन जो है यह क्रिया नहीं हो पाती। मानव इस प्राकृतिक पर्यावरण में कैसे परिवर्तन करता है? कार का धुआं वायु को प्रदूषित करती है, पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, भोजन को बर्तनों में परोसा जाता है और भूमि पर कारखानों का निर्माण होता है। मानव कार, मिल, कारखानों एवं बर्तनों का निर्माण करता है। इस प्रकार से मानव प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन करता है। आपने देखा होगा अपने घर के आसपास 10 से 15 साल पहले जहाँ ग्राउंड होता था, जहाँ बच्चे खेला करते थे, हरे पेड़ पौधे होते थे, बाग होते थे, आज लोगों ने वहाँ पर अपने घर बना लिए हैं या किसी संस्था को खोल लिया है या किसी फैक्ट्री को बना दिया है। कुल मिलाकर वहाँ से पेड़ पौधों को उन्होंने गायब कर दिया है। अब इस चित्र में आप देख पा रहे होंगे विभिन्न प्रकार के बच्चे, कोई सिख है, कोई ईसाई है, कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई क्रिश्चियन। इस तरीके से इन बच्चों में देखिए रवि, परमजीत, जैसी, मुस्तफ़ा, आशा सभी ये सूची बनाने के लिए उत्सुक हैं। इकबाल ने पूछा, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसा हमारी जरूरतों के कारण होता है, ये प्रतिदिन बढ़ती रहती है। बिल्कुल दोस्तों, ज़रूरतें हैं और जैसे जनसंख्या बढ़ती जा रही उसी के अनुसार ज़रूरतें बढ़ती जा रही और जिन भूमि के हिस्सों पर पेड़ पौधे हुआ करते थे, आज लोगों ने वहाँ पर घर बना लिए हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके समक्ष है पर्यावरण के घटक। तो पर्यावरण घटक के अंतर्गत हम दो इसके पार्ट्स पढ़ेंगे, पहला मानव निर्मित, दूसरा प्राकृतिक। तो आइए अब देखते हैं प्राकृतिक कौन होते हैं। तो प्राकृतिक में हम देखेंगे जलमंडल। देखिए दोस्तों, यहाँ से आपको दिखाते हैं, ये रहा आपका जलमंडल। जलमंडल ऐसा स्थल होता है जहाँ पर पानी होता है। वायुमंडल एक ऐसा स्थल होता है जहाँ पर विभिन्न प्रकार की गैसें या वायु पाई जाती है, जो कि श्वसन क्रिया के लिए इंपॉर्टेंट होती है। स्थलमंडल जहाँ पर हम लोग निवास करते हैं, विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे की प्रजातियां लगी होती हैं, लोग चलते फिरते हैं, उसे स्थल मंडल कहते हैं। जब ये तीनों मिल जाते हैं दोस्तों, जब स्थल मंडल देखिए क्या क्या मिल जाते हैं आपको बताते हैं। ये था जलमंडल, ये था वायुमंडल और ये था स्थल मंडल। जब ये तीनों मिल जाते हैं तो वे बनाते हैं दोस्तों जैव मंडल, जिसको बायोस्फीयर कहते हैं। यहाँ पर विभिन्न प्रकार के जीव निवास करते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट बात समझे, जहाँ पर जलमंडल, वायुमंडल और स्थल मंडल मिलते हैं तो यह बनाते हैं जैव मंडल, और जैव मंडल में ही विभिन्न प्रकार के जीवों की प्रजातियां निवास करती हैं।
अब इम्पोर्टेंट अदर पार्ट्स अपना है जो है दोस्तों आपके समक्ष है पर्यावरण के घटक में मानव निर्मित। जैसे कि आप इमारतें देख पा रहे होंगे, पार्क देख पा रहे होंगे, विभिन्न प्रकार के पुलिस या ब्रिज देखते होंगे, सड़कें, स्मारक, उद्योग, ये सब किसके द्वारा बनाई जाती है? ये सब मानव द्वारा निर्मित होती हैं। किसके द्वारा दोस्तों होती हैं? मानव द्वारा। पार्क हो, चाहे इमारतें हो, पुल हो, ब्रिज हो, सड़क हो, कारखाने हो या विभिन्न प्रकार के मंदिर हो, सब मानव द्वारा निर्मित होते हैं। देखिए मानव में क्या होता है, जैसे सपोज that, अब आप समझो ये कैसे पर्यावरण के लिए अपनी ज़रूरतों के अनुसार ये पर्यावरण का उपयोग करते हैं। जैसे सपोज that कोई एक व्यक्ति है, फिर उसकी क्या होगी, शादी होगी। ये रहा एक व्यक्ति, इसकी शादी हुई, इसका परिवार हुआ, दो बच्चे हुए। फिर दो बच्चे से धीरे धीरे ये समुदाय बना, इन बच्चों की भी शादियां होंगी, फिर उन बच्चों की शादियां होंगी। इस तरीके से क्या हुआ, ये समुदाय बनता है। देखिए कितने लोग आ जाते हैं। फिर विभिन्न प्रकार के मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, ये सब बनते हैं। फिर देखिए स्कूल, कॉलेजेस वगैरह खुलते हैं। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए विभिन्न प्रकार के कारखाने, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी किया जाता है। आप कोई भी मेट्रो सिटी उठा के देख लो, अक्सर वहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होता है। बट यूपी का एक शहर है, जिला है आगरा, जहाँ पर फैक्ट्रियाँ लगना बैन है, बिकॉज वहाँ पर विश्व का सातवां अजूबा ताजमहल स्थापित है। अगर वहाँ पर इंडस्ट्रियल होगा, एयर पोल्यूशन होगी, तो जो ताजमहल की सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ है वह सफ़ेदी धीरे धीरे ब्लैकिश में चेंज हो जाएगी। तो दोस्तों इतनी चीज़ें आप लोगों ने देखी कि कैसे एक व्यक्ति, परिवार, समुदाय, धर्म, शैक्षिक, आर्थिक, राजनीतिक स्थिति, इन सब चीज़ों के लिए क्या है, ज़रूरत पड़ती रहती है। और ये सारे के सारे घटक जो आप देख पा रहे हैं, ये सब के सब पर्यावरण घटक के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं दोस्तों? पर्यावरण घटक के अंतर्गत आते हैं। इसलिए हम प्राकृतिक वातावरण में परिवर्तन करते हैं और कभी-कभी उन्हें नष्ट भी कर देते हैं। देखिए जीवी और अजीवी में अंतर आप समझें। सभी प्राणियों का संसार जैव पादप एवं जंतु। जितने प्रकार के पेड़ पौधे या जानवर होते हैं वह जीव जंतु के अंतर्गत आते हैं। यह जैविक घटक होते हैं या जीवी होते हैं। अजीवी क्या होते हैं? निर्जीव पदार्थ का संसार, जैसे स्थल, वायु, जल, ये सब क्या है? ये सब क्या है? अजीवी हैं। ऊपर के वार्तालाप से आप समझ गए होंगे कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं। यह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण है। प्राकृतिक पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई जाने वाली जीवी एवं अजीवी दोनों परिस्थितियां सम्मिलित हैं।
अब देखेंगे जबकि मानवीय पर्यावरण में मानव की परस्पर क्रियाएं, उनकी गतिविधियों एवं उनके द्वारा बनाई गई रचनाएं सम्मिलित हैं। देखिए पर्यावरण जो शब्द है यानी एनवायरनमेंट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द इन्वायरोनेर या इन्वायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ होता है पड़ोस। अगर आपसे कभी इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाए, जो पर्यावरण शब्द है इसको इंग्लिश में एनवायरनमेंट कहते हैं, जो एनवायरनमेंट शब्द है यह फ्रेंच शब्द से उत्पत्ति हुई है, वह जो फ्रेंच शब्द है वह है एनवायरोनेर या एनवायरोनेर, और इसका जो मीनिंग होता, अर्थ होता, वह होता पड़ोसी। तो अब हम लोग देखेंगे प्राकृतिक पर्यावरण। देखिए दोस्तों, इसमें प्राकृतिक से आप समझ गए होंगे नेचुरल एनवायरनमेंट, अर्थात जो प्राकृतिक चीजें होती हैं, जैसे भूमि है, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। प्राकृतिक पर्यावरण बनाने के लिए भूमि चाहिए, जल चाहिए, वायु चाहिए, पेड़ पौधे एवं विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु हैं ये सब मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल एवं जैव मंडल से आप पहले से ही परिचित होंगे। स्थल मंडल जहाँ पर भूमि वगैरह होती है, जहाँ पर हम लोग निवास करते हैं। जल मंडल सागर, भू भूमध्य सागर या विभिन्न प्रकार के सागर, महासागर सब आते हैं। वायु में जो आपके आसपास का वातावरण है वह वायुमंडल है, और ये तीनों जहाँ मिलते हैं उसे जैव मंडल कहते हैं, और जैव मंडल में ही विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और जानवरों की प्रजातियां निवास करती हैं। आइए अब इनके संबंध में कुछ और तथ्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पृथ्वी की ठोस परपटी या कठोर ऊपरी परत को स्थल मंडल कहते हैं। आइए थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं दोस्तों, ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखाई पड़े। तो हम यहाँ से पढ़ रहे थे जो पृथ्वी की ठोस पर्वतीय या कठोर ऊपरी परत को स्थल मंडल कहा जाता है। यह चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है। कभी अगर ऐसा भी क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा जाए कि जो स्थल मंडल है उसका निर्माण कैसे होता है, तो चट्टानों एवं खनिजों से होता है। यह मिट्टी की पतली परत से ढका होता है। यह पहाड़, पठार, मैदान, घाटी जैसी विभिन्न स्थलाकृति वाला विषम धरातल होता है। अर्थात कहीं पर गड्ढा भी होगा, पठार भी होगा, कहीं पेड़ पौधे भी होंगे, कहीं घाटियां भी होंगी, विभिन्न प्रकार के जानवर वगैरह इत्यादि चीजें सब कुछ निवास करती होंगी। तो जो स्थल होता है, स्थल मंडल होता है, इसकी आकृति एक समान नहीं होती, ऊपर नीचे होती है। देखिए दोस्तों, ये स्थलाकृतियां महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती हैं। स्थल मंडल का वह क्षेत्र जो में वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए मानव बस्तियों के लिए भूमि पशुओं को चरने के लिए घास स्थल प्रदान करता हुआ खनिज संपदा का ही एक स्रोत है। देखिए दोस्तों, चित्र के माध्यम से समझें पर्यावरण के क्षेत्र, बहुत अच्छे से इसको चलिए बताते हैं आपको।
देखिए ऊपर जहाँ एरोप्लेन आपको ये उड़ता हुआ दिख रहा है, ये वायुमंडल हो गया। जहाँ पर पानी का जहाज चलते हुए दिख रहा, ये जलमंडल हो गया। स्थल मंडल क्या हो गया, जहाँ पर आपको ट्रेन, बसेस और ये व्यक्ति खेती करते हुए आपको दिख रहा है। और इन तीनों को मिला दो तो ये जैव मंडल कहलाता है। सबसे अधिक यहाँ पर विभिन्न प्रकार के जीवों और पेड़ पौधों की, अर्थात जानवरों और पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं। देखिए जल के क्षेत्र को जलमंडल कहते हैं। बिल्कुल दोस्तों, यह जल के विभिन्न स्रोतों जैसे नदी, झील, समुद्र, महासागर आदि जैसे विभिन्न जलाशयों से मिलकर बनता है। यह सभी प्राणियों के लिए आवश्यक होता है। पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल किसे कहते हैं दोस्तों? पृथ्वी के चारों ओर जो फैली वायु की पतली परत है उसी को वायुमंडल कहा जाता है। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है। यह सूर्य की झुलसाने वाली गर्मी एवं हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा भी करता है। इसमें देखिए दोस्तों, कई प्रकार की गैस, धूल के कण एवं जलवाष्प उपस्थित रहते हैं। परिवर्तन होने से मौसम एवं जलवायु में परिवर्तन होता है। पादप एवं जीव मिलकर जैव मंडल या सजीव संसार हैं। तो हमने पहले बताया था जहाँ पर तीनों चीजें मिलती हैं और वहाँ पर पादप, पेड़ पौधे एवं विभिन्न प्रकार के जंतुओं की जो प्रजातियां पाई जाती हैं वह जैवमंडल स्थल कहलाता है। यह पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र है जहाँ स्थल, जल एवं क्या होता है, वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। तो इतनी चीजें आप लोगों को दोस्तों समझ में आएंगी। अब यहां से देखेंगे पारितंत्र क्या होता है। वह तंत्र जिसमें समस्त जीवधारी आपस में एक दूसरे के साथ पर्यावरण के उन भौतिक एवं रासायनिक कारकों के साथ परस्पर क्रिया करते हैं जिसमें वे निवास करते हैं। ये सब ऊर्जा और पदार्थ के स्थानांतरण द्वारा संबद्ध है। देखिए पारितंत्र कैसा क्षेत्र होता है? पारितंत्र, जहां पर पेड़ पौधे, विभिन्न प्रकार के जीव वहां की भौतिक और रासायनिक क्रियाओं को में आराम से सह संबंध के साथ निवास करते हैं, उसी को पारितंत्र कहते हैं। अब what is, देखिए यहाँ पर क्या दिया गया, पारितंत्र, इकोसिस्टम क्या है? देखिए इकोसिस्टम है, इसको समझते हैं। रवि की कक्षा के एक एनसीसी कैंप में जेस्सी ने आश्चर्य से कहा, कितनी मूसलाधार वर्षा हो रही है, इससे मुझे अपना केरल याद आ गया। तुम सबको आकर देखना चाहिए कैसे हरे भरे खेतों एवं नारियल के बागानों में लगातार बारिश होती रहती है। तभी जैसलमेर के रहने वाले हीरा ने आश्चर्य से कहा, हमारे यहाँ वर्षा होती नहीं है, हमें तो दूर दूर तक केवल कीकर एवं रेत ही नजर आते हैं, लेकिन वहाँ ऊँट भी तो मिलते हैं, रवि ने कहा। तो देखिए भारत कैसा एक देश है, चाहे आप भारत के किसी भी कोने में जाइए, उत्तर जाइए, दक्षिण जाइए, पूर्व जाइए, पश्चिम जाइए, विभिन्न प्रकार के पेड़ प्रजातियाँ मिल जाएँगी। हर राज्य के मौसम भी थोड़ा बहुत परिवर्तन मिल जाएगा। जैसे दिसंबर है आज, सॉरी आज दो जनवरी का दिन है, दो जनवरी 2023 है। उत्तर भारत में कड़ाके की सर्दी है, दक्षिण भारत में नॉर्मल मौसम है। लोग आराम से जीन्स टी शर्ट या पैंट शर्ट में या धोती कुर्ता में आराम से घूम रहे हैं। बट उत्तर भारत में लोग कोट पैंट जैकेट्स में घूम रहे हैं ताकि उनको सर्दी ना लगे। ये देखिए दोस्तों, एक आप सीन देख पा रहे होंगे, ये जीव मंडल का ही सीन है, एक पारतंत्र है, एक तालाब या ताल का या पारतंत्र आप लोग देख पा रहे होंगे। हीरा ने कहा, ऊँट तो मिलेंगी, जब तुम्हारे रेगिस्तान आओगे तो तुम्हें सांप, छिपकली एवं अनेक कीट भी देखने को मिलेंगे। रवि हैरत में पड़ गया। विभिन्न स्थानों पर पाए जाने वाले जीव जंतु, वनस्पति एवं लोगों के रहन सहन के तरीके इतने भिन्न क्यों हैं? क्या सभी का एक दूसरे के साथ संबंध है? बिल्कुल, बहुत संबंध है, शिक्षक ने कहा। सभी पेड़ पौधे, जीव जंतु एवं मानव अपने आसपास के पर्यावरण पर आश्रित होते हैं। प्रायः वे एक दूसरे पर भी आश्रित हैं। जीवधारियों का आपसी एवं अपने आसपास के पर्यावरण के बीच का संबंध ही पारितंत्र का निर्माण करता है। अधिक वर्षा वाले वन, घास स्थल, रेगिस्तान, पर्वत, झील, नदी, महासागर एवं छोटे से ताल का भी एक पारितंत्र हो सकता है। बिल्कुल दोस्तों, तालाब चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, सागर हो महासागर, नदी हो, नहर हो, बम्बा हो, कुछ भी हो, सभी के पारितंत्र होते हैं। क्या आपको लगता है कि जिस पार्क में रवि एवं उसके मित्र खेलते वह भी एक पारितंत्र का हिस्सा? बिल्कुल, वहाँ पर कीट पतंगे होंगे, घास होंगी, विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों की प्रजातियाँ भी पाई जाती हैं। हम्म। अब अपने पास जो टॉपिक है वह है मानवीय पर्यावरण, ह्यूमनी क्या बोलेंगे इसको, ह्यूमैनिटी इन्वायरमेंट। मानव अपने पर्यावरण के साथ परस्पर क्रिया करता है। मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और उसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन करता है। देखो मानव क्या करता है, जैसे घास के मैदानों को हटाकर वहाँ विभिन्न प्रकार की संस्थाएँ, मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर या कोई इंडस्ट्रियल या एजुकेशन सेंटर इत्यादि चीज़ें वहाँ पर डेवलप करता है। तो ये सब क्या हो गए, ये सब परिवर्तन ही हो गए। प्रारंभिक मानव ने स्वयं को प्रकृति के अनुरूप बना लिया था। उनका जीवन सरल था एवं आसपास की प्रकृति से उनकी आवश्यकताएँ पूरी हो जाती थी। समय के साथ कई प्रकार की आवश्यकताएँ बढ़ी। मानव ने पर्यावरण के उपयोग और उसमें परिवर्तन करने के कई तरीके भी सीख लिए।
मानव ने पर्यावरण के उपयोग और उसमें परिवर्तन करने के कई तरीके सीख लिए। उसमें फसल उगाना, पशु पालना एवं स्थायी जीवन जीना सीख लिया। पहिए का आविष्कार भी हुआ दोस्तों नवपाषाण काल में। आवश्यकता से अधिक अन्न उपजाया गया। वस्तु विनिमय पद्धति का विकास हुआ, अर्थात किसी के पास बाजरा, किसी के पास गेहूं, तो उन्होंने आपस में उसको बदल लिया, जिसको जो जरूरत है वो ले लिया। इसी को वस्तु विनिमय पद्धति कहते हैं। व्यापार आरंभ हुआ एवं वाणिज्य का विकास हुआ। औद्योगिक क्रांति से बड़े पैमाने पर उत्पादन प्रारंभ हो गया। परिवहन तेज गति से प्रारंभ हुआ। सूचना क्रांति से पूरे विश्व में संचार सहज और द्रुत हो गया। क्या आप जानते हैं कि आप गर्मी में रसीला तरबूज एवं सर्दी में भुनी हुई मूंगफली खाना क्यों पसंद करते हैं? प्राकृतिक एवं मानवीय पर्यावरण के बीच सही संतुलन होना आवश्यक है। मानव को पर्यावरण के साथ समरस समरसता से रहने एवं उसका उपयोग करना चाहिए। बिल्कुल दोस्तों, पर्यावरण को कम से कम हानि पहुंचानी चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि प्राकृतिक चीज़ों का ही उपयोग करें। रवि की कक्षा में मिजोरम की एक लड़की है, नूरी। वे अक्सर अपने स्थान की हरियाली की बात करती रहती है। मिजोरम दोस्तों एक पूर्वी राज्य है, ध्यान रखिएगा। उसने क्या कहा, खेल का मैदान नष्ट होने के कारण रवि की उदासी देखकर नूरी ने उसे आने वाली छुट्टियों में अपने घर मिजोरम आने को कहा। रवि के शिक्षक ने सभी बच्चों से कहा कि छुट्टियों में वे जिन स्थानों पर जाएंगे वहां के भूदृश्य, घरों एवं लोगों के क्रियाकलापों का चित्र बना बनाकर दोस्तों लाएंगे। हम्म देखिए तो इतनी चीज़ें दोस्तों हम लोगों ने देखी। आइए देखते आओ कुछ करके सीखें। अपने पड़ोस के किसी बुजुर्ग व्यक्ति से बात करें और निम्न प्रकार की जानकारी। तो अपने जो बड़े बुजुर्ग हैं, दादी बाबा, नानी नाना, उनसे भी आप बात कर सकते हैं। जब वे आपकी उम्र के थे तो उनके आसपास कैसा माहौल था? एकदम दोस्तों शांत माहौल था, ना किसी टाइप का कोई पोल्यूशन होता था, चारों तरफ हरियाली हुआ करती थी। उस समय घर के अंदर खेले जाने वाले खेल, उस समय उनका पसंदीदा फल, गर्मी एवं सर्दी मौसम में वो क्या करते रहते थे, इत्यादि चीज़ें आप जान सकते हैं। आइए दोस्तों फिर से पूरे चैप्टर को एक बार देख लेते हैं। ये रहा पर्यावरण, इसमें पढ़ा आपने विभिन्न प्रकार की चीज़ें, जानकारी और पर्यावरण के घटक पढ़े, जैसे प्राकृतिक, मानव निर्मित कुछ घटक और मानव द्वारा इतने घटक, ये सब किसके हैं? पर्यावरण के ही घटक होते हैं। जीवी अजीवी समझाई दिया है। प्राकृतिक पर्यावरण को आप लोग समझ पाए होंगे। ये देखिए दोस्तों, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल और जैव मंडल, ये पर्यावरण के क्षेत्र होते हैं।
देखिए दोस्तों, ये रहा मानवीय पर्यावरण दोस्तों, किस तरीके से मानव परिवर्तन कर रहा है। तो दोस्तों ये चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। फटाफट दोस्तों इस क्लास को लाइक करें, शेयर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।